Hello friends, welcome to Arya agriculture rankers academy. आज का हमारा जो लेक्चर है वो क्लासिफिकेशन ऑफ सोशल ग्रुप पर है, यानी सामाजिक समूहों का वर्गीकरण। अगर हम पहले वर्गीकरण की बात करें तो बातचीत की प्रकृति के अनुसार, according to nature of interaction, interaction के आधार पर जो बांटा गया है समूहों को वो दो प्रकार से बांटा गया है, एक प्राथमिक समूह और द्वितीयक समूह। तो प्राथमिक समूह को देखते हैं हम। इन समूहों में सदस्यों के बीच प्रत्यक्ष और घनिष्ठ संबंध होते हैं। सदस्य एक दूसरे के साथ व्यक्तिगत रूप से जुड़े होते हैं और इनके बीच निरंतर संपर्क रहता है। उदाहरण परिवार, मित्र समूह, खेल समूह। इन समूहों का आकार छोटा होता है, आमतौर पर 20 से 30 लोग, और इनका स्थायित्व तो लंबे समय तक रहता है। सदस्य आपस में मिलते हैं और एक दूसरे के साथ भावनात्मक रूप से जुड़े होते हैं। तो अगर हम प्राथमिक समूह को समझना चाहें तो ये समझ सकते हैं कि इन समूहों के सदस्यों के मध्य पारिवारिक संबंध होते हैं या घनिष्ठ संबंध होते हैं, ठीक है। और घनिष्ठ संबंध कैसे, जैसे परिवार के बीच, जैसे भाई बहन के बीच होता है और मित्रों के मध्य होता है, और जो टीम होती है, क्रिकेट टीम कह सकते हैं, फुटबॉल टीम, इनके जो प्लेयर्स हैं इनके बीच जैसा संबंध होता है घनिष्ठ, वैसे संबंध होते हैं। और ये अपेक्षाकृत छोटे समूह होते हैं, ठीक है। इनमें जो सदस्यों की संख्या वो बहुत अधिक नहीं होती है और ये एक दूसरे से भावनात्मक रूप से जुड़े होते हैं। ओके, अब आगे देखते हैं द्वितीयक समूह, सेकेंडरी ग्रुप्स। द्वितीयक समूह बड़े होते हैं और इन समूहों में व्यक्तिगत संबंध कम होते हैं। इनमें औपचारिकता होती, सदस्य आपसी संपर्क कम रखते हैं। ये समूह उद्देश्य केंद्रित होते हैं और अधिक औपचारिक होते हैं। उदाहरण राजनीतिक दल, सहकारी समिति, ट्रेड यूनियन। सदस्य अधिकतर औपचारिक और लक्ष्य आधारित संबंध रखते हैं। देखिए, ये जो द्वितीयक समूह होते हैं ये औपचारिक होते हैं, यानी कार्य से संबंधित समूह होते हैं। जो लोग एक साथ कार्य कर रहे हैं, ठीक है, और औपचारिक रूप से जुड़े हुए हैं, उन्हें औपचारिक समूह कह दिया जाता है। इसके उदाहरण क्या हैं? राजनीतिक दल हैं, सहकारी समितियां हैं। ओके, ये सब किसमें आते हैं? हमारे द्वितीयक समूहों में आते हैं। एग्जाम्पल पूछा जा सकता है आपसे कि द्वितीयक समूह या सेकेंडरी समूह का एग्जाम्पल बताइए, तो सहकारी समिति और राजनीतिक दल इसके अच्छे उदाहरण हैं। दूसरा है संगठन और कार्य प्रणाली के अनुसार, according to mode of organisation and functioning. औपचारिक समूह, फॉर्मल ग्रुप, ये वे समूह होते हैं जिनके पास निश्चित नियम और संरचना होती है। इनके कामकाज के लिए एक विशिष्ट रूपरेखा होती है और समूह के सदस्य पूर्व निर्धारित भूमिका निभाते हैं। उदाहरण ग्राम पंचायत, श्रम संघ, छात्र संघ। इन समूहों में स्थिरता अधिक होती है और इनका संचालन व्यवस्थित रूप से होता है। औपचारिक समूह उन समूहों को कहा जा सकता है जिनके अपने नियम होते हैं और उनकी एक कार्य प्रणाली होती है कि इन नियमों के आधार पर ही ये समूह संचालित होंगे और ये जो समूह होते हैं निश्चित होते हैं, इन्हें खंडित करना सरल नहीं होता है। अगर उदाहरण की बात करें तो इनके उदाहरण है ग्राम पंचायत, श्रम संघ, छात्र संघ, समझे आप, और इनका संचालन व्यवस्थित होता है। अनौपचारिक समूह, इनफॉर्मल ग्रुप, इन समूहों में कोई निश्चित संरचना या नियम नहीं होते, सदस्यों के बीच व्यक्तिगत संबंध होते हैं और संगठनात्मक सीमाएं कम होती हैं। उदाहरण परिवार, मित्रता समूह, खेल समूह। इन समूहों में स्थिरता कम होती है और ये कभी भी भंग हो सकते हैं। देखिए, अनौपचारिक समूह वे समूह होते हैं जिन समूहों में व्यक्तिगत संबंध शामिल होते हैं, इनकी कोई नियम नहीं होते कि ये समूह इस प्रकार कार्य करेंगे, और ये अगर बात करें तो इन्हें सरलता से भंग किया जा सकता है, ठीक है। और इनका उदाहरण है हमारा परिवार, मित्रता समूह और खेल समूह। तीसरे वर्गीकरण की बात करें तो सदस्यता की प्रकृति के आधार पर according to nature type of membership, स्वैच्छिक समूह, वॉलेंटरी ग्रुप, इन समूहों में सदस्य अपनी इच्छा और पसंद के आधार पर शामिल हो, इन्हें किसी प्रकार की बाध्यता नहीं होती। स्वैच्छिक समूह, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि वह समूह जिसमें लोग अपनी इच्छा के अनुसार जुड़ते हैं, उस कोई बाध्यता ना हो कि उन्हें कोई बाध्य हो कि उन्हें जोड़ा जाए, ठीक है। ऐसे समूह जो अपने लोग जो अपनी इच्छा से किसी ग्रुप को जोड़ ले जोड़ते हैं उसे कह देते हैं स्वैच्छिक समूह। अनैच्छिक समूह, और इसमें भी नाम से पता चल रहा है, ऐसा समूह जिसमें कोई हमारी इच्छा ना हो, जो हमारी अनुमति के बिना हम स्वतः ही शामिल हो जाते हैं, उन्हें क्या कह देते हैं, अनैच्छिक समूह। इसे हम एक बार पढ़ लेते हैं। इन समूहों में सदस्य जन्म स्थान या परिस्थिति के आधार पर शामिल होते हैं। इन समूहों में सदस्यता अनिवार्य होती है, ठीक है। अब ये समूह कैसे होते हैं, जैसे हमारा परिवार, जाति समूह, धार्मिक समूह। हमारे पास कोई इच्छा नहीं होती या फिर कोई नियंत्रण नहीं होता कि हम इन समूह में ना शामिल हो। परिवार हम स्वयं नहीं चुनते, जाति धर्म हम स्वयं नहीं चुनते हैं। अगला समूह है अवधि के अनुसार, अकॉर्डिंग टू ड्यूरेशन, स्थायी समूह, परमानेंट ग्रुप। ये समूह लंबे समय तक चलते हैं और इनके सदस्यों के बीच स्थायी संबंध होते हैं। उदाहरण है परिवार और सरकारी विभाग। वे समूह जो बहुत लंबे समय तक चलते हैं और स्थायी होते हैं, यानी भंग सरलता से नहीं होते हैं, वे क्या होते हैं, स्थायी समूह होते हैं। इनका क्या है, इनके उदाहरण की बात करें तो वो हैं परिवार और सरकारी सब विभाग जो होते हैं, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं।
अस्थायी समूह, टेम्परेरी ग्रुप, इन समूहों की अवधि थोड़े समय के लिए होती है और अकाल्पिक उद्देश्यों के लिए गठित होते हैं। ऐसे समूह जो थोड़े समय तक ही रहते हैं, यानी घंटे भर, आधा घंटा, ऐसे समूह समय के लिए व्यवस्थित होते हैं तो उसे कह देता है अस्थायी समूह। जैसे भीड़, दर्शक, समूह सभा। अब जैसे कि कोई एक्सीडेंट हो गया, वहाँ पर एक भीड़ इकट्ठा हो गई, तो उस वो है लोगों का एक समूह, लेकिन अस्थायी है, कुछ समय बाद वो सब एक वहाँ से चले जाएंगे, वो ज़्यादा लंबे समय तक नहीं टिके रहेंगे, उनके बीच कोई संबंध नहीं होते, ना औपचारिक ना अनौपचारिक। अगला जो वर्गीकरण है सामाजिक वर्ग के आधार पर समूह, classification based on social class. क्षैतिज समूह, हॉरिजॉन्टल ग्रुप, इन समूहों में समान सामाजिक स्थिति या वर्ग के सदस्य शामिल होते हैं। क्षैतिज समूह में क्या होता है, जिन लोगों की सामाजिक स्थिति और आर्थिक स्थितियां, वर्ग समान होते हैं, वही इसमें शामिल होते हैं। जैसे जाति समूह, जाति समूह क्या है, ऐसे लोग जिनकी जातियां समान हैं वही एक जाति समूह का निर्माण करेंगे। किसान वर्ग, ऐसे लोग जो किसानी करते हैं, कृषक हैं, वो किसका निर्माण करेंगे, तो वो करेंगे हमारे किसान वर्ग का निर्माण। ऊर्ध्वाधर समूह, वर्टिकल ग्रुप, इन समूहों में विभिन्न सामाजिक वर्गों के सदस्य शामिल होते हैं जो एक साथ मिलकर कार्य करते हैं। ये समूह समाज में ऊर्ध्वाधर रूप से वर्गीकृत होते हैं। देखिए, ऐसा समूह जिसमें कोई क्राइटेरिया ना हो कि इसी समूह के लोग सम्मिलित होंगे, जिसमें सभी सामाजिक समूह वर्गों के लोग सम्मिलित हों, उसे कहते हैं ऊर्ध्वाधर समूह या वर्टिकल ग्रुप। जैसे राष्ट्र हो गया, अब एक राष्ट्र है उसमें भिन्न भिन्न धर्मों के लोग होंगे, भिन्न भिन्न जातियों के लोग होंगे और भिन्न भिन्न कार्य, जैसे किसान भी होंगे, अध्यापक भी होंगे, तो इसमें कोई डिफाइन नहीं है, उसे कहेंगे हमारा ऊर्ध्वाधर समूह या वर्टिकल समूह। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पीडीएफ को टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिए और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करिए। व्यक्तिगत अनुभूति के आधार पर समूह, classification based on personal feeling and belonging. पहला है इन ग्रुप। यह समूह वे होते हैं जिनसे व्यक्ति खुद को संबंधित महसूस करता है और इनमें अपनी पहचान पाता है। देखिए, ऐसे समूह जिनसे लोग जुड़ा हुआ महसूस करते हैं, वे समूह जिनसे लोग जुड़ा हुआ महसूस करते हैं स्वतः, ऐसा नहीं कि कोई बाध्यता है, स्वतः जुड़ा हुआ महसूस करते हैं, उन्हें हम कह देते हैं इन ग्रुप। जैसे परिवार, हमारा परिवार क्या है, हमारे जन्म से जुड़े होते हैं, इनके लिए हमारी भावनाएं होती हैं, हम उनसे जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। और हमारी कक्षा है, कक्षा में हमारे मित्र होते हैं, हम उनसे जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। और अध्यापक होते हैं, उनसे भी हम परिचित होते हैं, उनसे भी हम भावनात्मक रूप से या फिर औपचारिक रूप से जुड़े होते हैं।
आउट ग्रुप, ये वे समूह होते हैं जिनसे व्यक्ति खुद को अलग महसूस करता या जिनसे वह संबद्ध नहीं होता। देखिए, ऐसे समूह जिनसे व्यक्ति जुड़ा हुआ महसूस न करे, जिसके प्रति कोई भावनाएँ ना हो, ऐसे समूह आउट ग्रुप कहलाते हैं। जैसे उदाहरण, अन्य ग्रुप, अन्य परिवार, किसी अन्य के परिवार के साथ हम क्यों जुड़ा हुआ महसूस करेंगे। सातवां है आकार के आधार पर समूह, based on size of group. छोटे समूह, स्मॉल ग्रुप, इन समूहों में सदस्यों की संख्या कम होती है, जिससे प्रत्येक सदस्य एक दूसरे को पहचान सकता है और व्यक्तिगत संबंध स्थापित कर सकता है। ऐसे समूह जिनमें सदस्यों की संख्या कम होती है उन्हें छोटे समूह कहा जाता है और इनके जो सदस्य होते हैं ये सरलता से आप आपस में एक दूसरे से जुड़ सकते हैं और एक दूसरे को पहचानते हैं। उदाहरण है इसके परिवार और खेल समूह। हम परिवार में सभी को जानते हैं और परिवार हमारा छोटा होता है, ठीक। और खेल समूह जैसे कोई अगर क्रिकेट की टीम है तो हम उसे के समूह लोगों को जानते हैं, उसके जो हमारे टीममेट हैं उसे हम परिचित होते हैं। बड़े समूह, लार्ज ग्रुप, इन समूहों में सदस्यों की संख्या अधिक होती है और ये बड़े संगठनों के रूप में कार्य करते हैं। ऐसे समूह जिनमें सदस्यों की संख्या बहुत अधिक होती है और ये संगठन के रूप में कार्य करते हैं, परंतु इसमें लोग एक दूसरे से कनेक्टेड कम अनुभव करते हैं, एक दूसरे से परिचित कम होते हैं। अगर परिचित भी होते हैं तो औपचारिक रूप से परिचित होते हैं। उदाहरण देखते हैं तो राजनीतिक समूह, श्रम संघ और विश्वविद्यालय। अब हम जिस यूनिवर्सिटी में हम लोग पढ़ते हैं वहाँ पर कितने सारे जूनियर्स होते हैं, हमारे सीनियर्स होते हैं, हम सबसे परिचित नहीं होते, लेकिन होता हमारा समूह ही है, ठीक है। तो ये बड़े ग्रुप हैं, लार्ज समूह हैं। आठवां है प्रादेशिक सीमाओं के आधार पर समूह, according to the territorial limitation. प्राकृतिक प्रादेशिक समूह, नेचुरल टेरिटोरियल ग्रुप, ये समूह प्राकृतिक रूप से सीमित होते हैं और इनकी भौगोलिक क्षेत्र निश्चित होते हैं। ऐसे क्षेत्र जिनकी सीमा प्रकृति द्वारा निर्धारित होती है उसे प्राकृतिक प्रादेशिक समूह कहा जाता है और इनकी भौगोलिक सीमा भी होती है वो एक निश्चित होती है। उदाहरण गांव या क्षेत्र, जो हमारे गांव होते हैं वो छोटे होते हैं और इनकी सीमा भी प्रकृति द्वारा ही निर्धारित होती है, तो ये भी प्राकृतिक प्रादेशिक समूह में आते हैं। अब हम बात करते हैं कृत्रिम प्रादेशिक समूह, आर्टिफिशियल टेरिटोरियल ग्रुप। इन समूहों की सीमाएं मानव द्वारा निर्धारित की जाती हैं, जैसे तालुका और जिला, ये इसके उदाहरण हैं। ये क्या होते हैं? ऐसी सीमाएं जो मनुष्य निर्धारित करता है। अब एक जिला की सीमा क्या होगी, ये राज्य सरकार और ये केंद्र सरकार निर्धारित करती हैं मिलकर, या फिर ज़्यादातर तो आ, हमारी राज्य सरकार ही निर्धारित करती है। यानी राज्य सरकार है क्या? वो तो मनुष्य ही है, मनुष्यों के ग्रुप हैं, तो कह सकते हैं ये आर्टिफिशियल टेरिटोरियल ग्रुप में आते हैं, यानी कृत्रिम प्रादेशिक समूह, गैर प्रादेशिक समूह, नॉन टेरिटोरियल ग्रुप। इन समूहों का कोई निश्चित भौगोलिक क्षेत्र नहीं होता। उदाहरण संयुक्त राष्ट्र, रेड क्रॉस। ऐसे समूह जिनका कोई भौगोलिक क्षेत्र निश्चित ना हो, सीमाएं निश्चित ना हो, उन्हें हम क्या कह देते हैं? गैर प्रादेशिक समूह। उदाहरण है इसके संयुक्त राष्ट्र और रेड क्रॉस। नौ, संबंध के प्रकार और गुणवत्ता के आधार पर वर्गीकरण, classification based on the type and quality of relationship. Gemeinschaft समूह, यह वे समूह होते हैं जिनमें पारंपरिक और व्यक्तिगत संबंध होते हैं। ऐसे समूह जिनमें पारिवारिक संपर्क हो, पारस्परिक संपर्क हो, व्यक्तिगत संपर्क हो, उन, उन्हें कहा जाता है। उदाहरण इसके हैं ग्रामीण समाज और पारंपरिक जिम्मेदारी। और दूसरा है हमारा जैसल स्केफ्ट समूह। ये समूह व्यापारिक और समझौतों पर आधारित होते हैं। ये समूह व्यापारिक और समझौतों पर आधारित होते हैं। इन समूहों में व्यक्तिगत लगाव की अपेक्षा व्यावसायिक संबंध अधिक होते हैं। अगर हम बात करें इन समूहों में क्या होता है कि ये सामान्यतः कार्य से जुड़े होते हैं, जैसे जो व्यवसाय कर रहे हैं वो जिस, वो लोग जिस समूह का निर्माण कर रहे हैं उन्हें ही कहा जाता है, ठीक है। और इसमें उदाहरण की बात करें तो व्यापार संघ, शहरी समाज, ये सब इसमें सम्मिलित होते हैं। धन्यवाद इस लेक्चर पर ध्यान देने के लिए, और इसके नोट्स बना लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।